आज मैं आप सभी लोगों के लिए शादी पार्टियों में बनने वाली Shahi paneer की सब्ज़ी की रेसिपी दिखाने जा रही हूँ, जिसे बनाने के लिए मैंने ली है पनीर। पनीर को मैंने चौकोर टुकड़े में काट लिया है। आप चाहें तो इसे ट्रायंगल शेप में भी काट सकते हैं। अब इसे काटने के बाद मैंने लिए हैं टमाटर, प्याज, लहसुन, गरी और साथ में लिया है अदरक का टुकड़ा। अब तवे पर मैंने दो चम्मच डाला है सरसों का तेल और लहसुन, प्याज और टमाटर और अदरक को मैंने डाल दिया है। अब डालूँगी आधा चम्मच से कम सादा नमक, जिससे कि ये हल्का सा नरम हो जाए। मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसे ढक कर रख दूँगी। तो दो मिनट के बाद अब मैंने प्लेट को हटाया है और इसे एक बार चलाने के बाद फ्लेम से नीचे उतार लूँगी ठंडा होने के लिए। कढ़ाई में लिया है दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। मीडियम फ्लेम पर तेल अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें पनीर को फ्राई करूँगी। पनीर को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का ही करना है। तो मीडियम फ्लेम पर पनीर फ्राई हो रही है। और यहाँ पर मैंने लिया है लहसुन, प्याज और अदरक का मिक्सचर, जिसका पेस्ट बनाऊँगी। इसमें मैंने दो बड़े प्याज, दो चम्मच लहसुन, एक गांठ अदरक का और तीन से चार लिए हैं टमाटर। अब लिया है पाँच से छः पनीर के टुकड़े, इसको इसमें मैश कर लूँगी और इसे ग्राइंड करूँगी। तो मटर को मैंने रख दिया है बॉयल होने के लिए पाँच मिनट के लिए और इधर पनीर फ्राई हो रही है। तो इसे थोड़ा सा चलाने के बाद जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब मैं इसे निकाल लूँगी। और इधर लहसुन प्याज का पेस्ट तैयार है।
अब इसमें डालूँगी मसाले। तो एक चम्मच ली है कसूरी मेथी, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। एक चम्मच लिया है गरम मसाला, एक चम्मच से कम ली है हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच से थोड़ी ज़्यादा कुटी हुई लाल मिर्च या फिर पिसी हुई लाल मिर्च। अब लिया है आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। और इधर पनीर फ्राई हो गई है तो अब मैं इसे निकाल लूँगी, नहीं तो इसका बहुत ज़्यादा कलर चेंज हो जाएगा, जिससे सब्ज़ी में पनीर थोड़ा सा टाइट लगने लगता है। तो अब मैंने निकाल लिया है इस प्लेट में। तो सभी पनीर को मैंने इसी तरह से निकाल लिया है और उसी तेल में मैं डाल रही हूँ सभी मसाले जिन्हें मैंने अभी आपको दिखाया है पेस्ट के साथ में। और लगभग दो मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर चलाऊँगी जब तक कि इसका तेल हल्का सा अलग ना दिखने लगे। उधर मटर बॉयल हो रही है और अब इसे छान लूँगी किसी जाली में जिससे कि इसका पानी निकल जाए। तो अब आप देख सकते हैं कि मसालों ने तेल हल्का सा छोड़ दिया है और मसाले भी अच्छी तरह से भुन गए हैं। इस पेस्ट को बहुत ज़्यादा भुनना नहीं पड़ता है और ये सब्ज़ी खाने में टेस्टी भी होती है। अब उसी बर्तन से मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पानी और मटर। पानी की जगह आप इस टाइम पर दूध डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाली है दो चम्मच गाढ़ी मलाई और इसे अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर मिक्स करूँगी। साथ में डाला है आधा चम्मच नमक। नमक मैंने पहले भी प्याज टमाटर के साथ में डाला था, आप उसी हिसाब से डालें। और साथ में डाली है एक चम्मच कुटी हुई या कटी हुई हरी मिर्च। अब डाल दिए हैं फ्राई किए हुए पनीर के टुकड़े और मीडियम फ्लेम पर ही इसे कुछ देर के लिए चलाऊँगी। मैंने इसमें पानी डाला है, आप पानी की जगह केवल दूध भी डाल सकते हैं।
और दूध की जगह मैंने इसमें पानी डाला है। तो दूध या पानी आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसे ढक कर रख दूँगी मीडियम फ्लेम पर लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। इधर सब्जी पक रही है और यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ खड़े मसाले, काली मिर्च, लौंग, जीरा, छोटी इलायची, दालचीनी और जावित्री। अगर आपके पास बड़ी इलायची है तो आप उसे भी कूट कर डाल सकते हैं। तो फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है और सब्जी या फिर शाही पनीर आप देख सकते हैं कैसा बना है। अब तड़का लगाने के लिए मैंने लिया है पैन और पैन जब गर्म हो जाए तब आप इसमें डालें एक चम्मच सरसों का तेल और दो चम्मच डाल रही हूँ देसी घी। देसी घी से इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। अब तेल या घी अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें सभी खड़े मसाले डाल दूँगी। अब मसालों का कलर या तड़के का कलर चेंज होने के बाद मैंने इसे फ्लेम से नीचे उतार लिया है और डाला है आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। इससे तड़के का कलर बहुत ही अच्छा आता है और शाही पनीर देखने में भी अच्छा लगता है। तो अब आप देख सकते हैं लगभग पाँच मिनट के बाद मैं इसे खोल कर दिखा रही हूँ कि शाही पनीर कैसी बनी है। आप भी एक बार इस तरह से शाही पनीर की रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आप इसे कभी भी किसी भी टाइम में या किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं। तो आप सभी लोगों के लिए शाही पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। और अब मैं इसे निकाल रही हूँ एक प्लेट में। आप इस सब्जी को अपनी मनपसंद रोटियों के साथ में या फिर पूड़ी कचौड़ी या चावल के साथ में बनाकर खा सकते हैं। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। रेसिपी पसंद आने पर हो सके तो शेयर करना।